नमस्कार आप सभी को आपके ही अपने प्यारे से YouTube channel VR Education के ऊपर में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। और जो जो विद्यार्थी हिंदी की तैयारी कर रहे हैं और इस बार आपका फाइनल 12th का हिंदी का पेपर है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके लिए टॉप 10 वाला वीडियो सीरीज जो है वो ला चुके हैं। और कई आपको हिंदी का भी आप टॉप 10 वीडियो सीरीज यानी एक वीडियो में प्रत्येक टॉप वाला V.V.I 10 क्वेश्चन का सीरीज आपको मिल जाएगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दिया गया है और प्लेलिस्ट भी अलग से बना दिए गए हैं 2025 के हिंदी के लिए, तो आप प्लीज प्लेलिस्ट को फॉलो करिए ताकि तरीके से आपकी तैयारी हो जाए चैप्टर वाइज, ठीक है। चलिए, तो पिछले दिन हम लोग जो है इस चैप्टर में 10 क्वेश्चन यहाँ तक देख लिए थे। आ, ये आपका जो चैप्टर चल रहा है वो है आपका रोज, और रोज में हम लोग 10 क्वेश्चन देख लिए थे। आज 11 नंबर प्रश्न से देखेंगे और आज लगभग अंतिम तगार पे ले आएंगे और आज 10 नहीं आज 15 प्रश्न आपको कराएंगे, ठीक है। तो आज का ये रहा 11 नंबर प्रश्न, यानी आज का पहला प्रश्न, आगे जी ने घर में किस हस्तलिखित पत्रिका का संपादन किया है? आगे जी जो है वो घर में कौन से हस्तलिखित पत्रिका का संपादन किए हैं? क्या लोक बंधु होगा या आनंद बंधु होगा, देश बंधु होगा या फिर इनमें से कोई नहीं? फटाफट से एक ऑप्शन चूज करेंगे। बाकी सही उत्तर की बात कर लेंगे तो वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, आनंद बंधु, ठीक है। तो आज ज्यादा समय बर्बाद ना करते हुए फटाफट से आज के इस क्वेश्चन को कराएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका कि अगेय जी, अगेय जी जो है, ठीक है, जो कि रोज के लेखक हैं, तो अगेय जी की पहली कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी? प्रभा में, ज्योति में, पत्रिका सेवा में या फिर इनमें से कोई नहीं? तो जैसा कि आप पढ़े होंगे कि अगेय जी की जो पहली कहानी जो है वो आपके पत्रिका सेवा में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। तो सी उत्तर यदि आप चूज किए हैं तो एक नंबर और आपका हो जाता है, ठीक है। चलिए, नहीं चूज किए गलत हो गए तो आराम से उसको फोकस करके देखें और सीखें कि भाई सही उत्तर क्या है, ताकि अगली बार कभी आपसे गलत ना हो। महेश्वर कौन सा फल लेकर के आया था? ठीक है, जब लेखक जो है वो मालती के घर गए थे, कहानी आप पढ़े ही होंगे, तो वहां मालती के जो पति महेश्वर हैं जो कि डॉक्टर थे, तो कौन सा फल लेके आए थे? आम, केला, सेब, सेब या फिर संतरा? तो आ, सही उत्तर की बात कर लेंगे तो उनके जो पति हैं वो क्या लेकर के आए थे? महेश्वर जो कि एक डॉक्टर है वो आम लेकर के आए थे। तो ये उत्तर एकदम सही है। किसी भी तरह के प्रश्न अगर आएंगे आप कहानी को ध्यान में रखेंगे, ठीक है, और कुछ बीच में डेटा होते हैं जैसे लेखक का जन्म, लेखक का मृत्यु, ठीक है, और कुछ और भी बातें पत्रिका उत्रिका से संबंधित, तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। एक कहानी और कुछ दो चार पांच डेटा है उसको आपको थोड़ा सा रटना पड़ता है। रोज कहानी का कौन सा पात्र डॉक्टरी पेशा से जुड़ा था? रोज जो कहानी है, अब कई बच्चे ये लगते हैं कि कौन से कहानी है और कौन से भाई निबंध है, जिसमें डाउट हो जाते हैं। और कई लोग तो रट्टा करते हैं कि ये कहानी है, ये निबंध है, ये कहानी है, ये निबंध है, और वैसे करेंगे तो कंफ्यूजन में आपसे गलत मारा जाएगा। ठीक है, तो सही कैसे कर पाए? तो देखिए कहानी का मतलब सिंपल होता है कि जिसमें कई पात्र आकर के जुड़ जाते हैं। पात्र का मतलब कैरेक्टर। अब जैसे हम आपको रोज कहानी आप रोज पढ़ रहे हैं, अब हम नहीं जानते कि भाई रोज कहानी है या निबंध वगैरह है, ठीक है, लेकिन आप जैसे ही रोज चैप्टर पढ़ते हो तो उसमें नाम सुनते हो कि एक लड़की है भाई, एक मालती है, उसका पति है, पति का नाम महेश्वर है, ऐसे करके नाम आ जाता है। मालती का एक बेटा भी है, बेटा का नाम टीटू टीटी है। तो जब ऐसे ऐसे कहानी ये अलग अलग पात्र आ गए ना कैरेक्टर की, एक मालती भी है, एक उसका पति भी है और एक उसका बेटा भी है, एक लेखक है, ठीक है, लेखक के साथ सूटकेस वगैरह ये सब ले जाने वाला आदमी है। तो जब बहुत सारे लोग आ जाते हैं, ये सब अलग अलग पात्र आ जाते हैं कि ये भाई डॉक्टरी का डॉक्टरी का कैरेक्टर ये करेंगे इस कहानी में, और ये मालती जो है वो एक गृहिणी महिला कैसे अपने पति का इंतजार करती है, दिन भर काम करके थक जाती है, कैसे रात्रि के समय भोजन करती है। तो ये जब पात्र अलग अलग कैरेक्टर आते हैं तो उस सिचुएशन में वो क्या होता है भाई मेरे, तो वो होता है कहानी। लेकिन लेखक कोई एक बात को लेकर के, कोई एक टॉपिक, एक मुद्दा को लेकर के उसमें पूरा भाव डाल करके और पूरा का पूरा उसी पे खल्लास कर देता है लिख करके, तो उसको हम कहते हैं निबंध। ठीक है, जैसे आपको बता दें बातचीत आप पढ़े होंगे तो बातचीत जो होता है, अब ये बातचीत एक टॉपिक हो गया, ठीक है। अब बातचीत के ऊपर में ही सारा विवरण है कि दो व्यक्तियों के बीच बातचीत कैसी होती है, चार व्यक्तियों के बीच बातचीत होती है, असल बातचीत क्या है, खाली बातचीत के ऊपर में, इसमें अलग अलग आदमी और अलग अलग कैरेक्टर का जिक्र नहीं आता है, तो इसको हम निबंध कहते हैं। ठीक है, चलिए तो ये जान गए डॉक्टरी पेशा से जुड़ा है वो आपके महेश्वर, ठीक है। अगले सवाल देखिए, पंद्रह नंबर प्रश्न है ये आपका इस चैप्टर का। पंद्रह नंबर प्रश्न है, अज्ञेय जी ने कितने वर्ष की उम्र में कविता लिखना शुरू किए थे? दस वर्ष, बारह वर्ष, पंद्रह वर्ष या फिर बीस वर्ष? तो आप सब जानते हो अज्ञेय जी जो है वो दस वर्ष की उम्र में ही कविता लिखना शुरू किए थे। तो ये उत्तर यहाँ पे अगर आप चूज किए तो एक नंबर और आपके बढ़ गए। आप लिखते चलेंगे कि कितने में कितने सही हो रहे हैं और लास्ट में आपको कमेंट करके बताने हैं कि आ, कितने पंद्रह प्रश्न कराए उसमें कितने सही है। अगला प्रश्न है, मालती का पति क्या है? ठीक है, डॉक्टर है, वकील है, प्राध्यापक है या फिर अभियंता है। तो आप सब जानते हो कि मालती के जो पति हैं वो क्या है भाई, तो वो एक डॉक्टर है। ठीक है, चलिए अगले सत्रह नंबर सवाल है कि तार सप्तक का संपादक कौन है? ठीक है, तार सप्तक का संपादक कौन है? विद्या निवास मिश्र है, धर्मवीर भारती है, या फिर कन्हैया लाल नंदन है, सच्चिदानंद हीरालाल वात्स्यायन यानी जिनको अज्ञेय कहते हैं वो है, वात्स्यायन यानी अज्ञेय। तो तार सप्तक की अगर हम लेखक की बात कर लेंगे तो इसका अगर सही उत्तर आप अज्ञेय जी को चूज किए तो एकदम सही है। ठीक है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ठीक है, चलिए अगले सवाल आपका ये है अठारह नंबर कि अज्ञेय किस वाद से संबंधित है? अज्ञेय किस वाद से संबंधित है? छायावाद, प्रयोगवाद, रहस्यवाद या फिर आपका स्वच्छंदतावाद। फटाफट से आप लोग कमेंट करें। इससे पहले एक छोटी सी जानकारी दे दें कि जो बच्चे चाहते हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी हो या फिर इकोनॉमिक्स हो, होम साइंस हो, म्यूजिक हो, ठीक है, हिंदी हो, इन सभी की तैयारी आपको बहुत कम समय में जल्दी कर लेना है पीडीएफ और क्लास के साथ में, या फिर क्लास का टाइम नहीं है तो पीडीएफ से जल्दी जल्दी एक बार रिवीजन कर लें। तो आपके लिए एक ऑफर है, बस एक सौ उनचास रुपया कर दिए गए हैं मात्र, जो पहले एक सौ निन्यानवे में मिल रहा था, अब उसको घटा करके समय थोड़ा कम गया है, इसलिए एक सौ उनचास रुपया में आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी जितने सब्जेक्ट है वो सारे सब्जेक्ट आपको दिए जाएंगे। ठीक है, आ, सबका पीडीएफ कंप्लीट मिलेगा आपको। उसके लिए मेरा नंबर नोट कर सकते हैं, डबल एट टू फाइव और थ्री सेवन सिक्स फाइव फाइव और वन। ठीक है, ये मेरा कॉल और व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पे संपर्क कर लेंगे। ठीक है, बाकी यहाँ पे बताएंगे आगे आगे की बात कर ले, आगे किस वाद से संबंधित है, तो ये आपके प्रयोगवाद से संबंधित है, तो बी उत्तर एकदम सही हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर सवाल है, इनमें आगे का नाटक कौन है? आगे का नाटक बताना है, करबला है, बकरी है, या फिर उत्तर प्रियदर्शी है, या फिर सिपाही की माँ है। तो आगे नाटक जो है वो आपका सही उत्तर हो जाएगा प्रियदर्शी। ठीक है, उत्तर प्रियदर्शी। बीस नंबर प्रश्नों के ऊपर में देखते हैं, अगले प्रश्न ये रहा, फटाफट से देखते चलिएगा। और ये रहा आपके सामने बीस नंबर प्रश्न, गैग्रीन इनमें किससे संबंध है? पशु से, देश से, वनस्पति से या फिर बीमारी से। तो गैग्रीन के बारे में आप जानते होंगे कि जो इसके पति महेश्वर थे वो गैग्रीन बीमारी का ही इलाज करते थे, जो कि कांटे उटे के चुभने से किस तरह से जख्म हो जाता उसी तरह का ये एक बीमारी। तो डी का बीस का डी उत्तर एकदम यहाँ सही है। अगले सवाल की तरफ देखें, इक्कीस नंबर प्रश्न है, मालती महेश्वर की संतान का नाम है। मालती और महेश्वर के से जो संतान है, बेटे है, उसका नाम क्या है? टी टीटू है, टीटी है, टड है या फिर डुडू है। तो यहाँ सब जानते हैं उसके बेटे का नाम टीटी है। ठीक है, ट्रेन में होते हैं ना टीटी, उसी तरह से, ठीक है, नाम है, वो आदमी वो नहीं है। अगले प्रश्न है कि नदी दीप किसकी रचना है? उदय प्रकाश की, अज्ञेय जी के, मलय जी के या फिर मणि धू करके। तो आगे की सॉरी नदी द्वीप की अगर हम बात कर ले तो ये आप जानते हो आगे जी के ही है। तो यदि बी उत्तर चूज किए तो आपका एक नंबर और सही है। फटाफट से पंद्रह क्वेश्चन करा दे, तीन प्रश्न और बच रहे हैं। आगे को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ है भाई? कितनी नावों में कितनी बार, और बाबर अहेरी या फिर आंगन के पार द्वार या फिर शेखर एक जीवनी एक जीवनी। तो सही उत्तर होगा यहाँ पे कितनी नावों में कितनी बार, तो तेईस का ये उत्तर ही सही हो जाएगा यहाँ। अगले नंबर सवाल देखे चौदह नंबर, आगे का जन्म जो है भाई हुआ था, कहाँ हुआ था बताएंगे। ये पहले का टिक है, ये देख के कोई नहीं मार दीजिएगा। सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह, अठारह मार्च उन्नीस सौ बारह, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ ग्यारह या फिर पच्चीस मई उन्नीस सौ तेईस। तो सही उन्नीस सौ तेईस नहीं उन्नीस सौ तेरह, ठीक है। सही उत्तर होगा आपका यहाँ पे सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह, जिस वर्ष भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली आई। और बताएंगे कि इनकी मृत्यु कब हुई थी। अब इसलिए आपसे पूछ रहे हैं क्योंकि पिछले वीडियो इनके बारे में जब हम आपको और दस क्वेश्चन कराए थे तो उसमें जन्म और मृत्यु दोनों बताए थे, तो मृत्यु इस बार आपको कमेंट करना ताकि हम भी देखें कि आपको याद रहता है कि नहीं। बाकी आगे के पिता का नाम क्या है? दयानंद शास्त्री, डॉक्टर हीरानंद शास्त्री, डॉक्टर अभयानंद शास्त्री या फिर डॉक्टर अच्युतानंद शास्त्री। सही उत्तर हो जाएंगे यहाँ पे आप सब जानते हो हीरानंद शास्त्री। तो ये रहा आपके सामने पच्चीस सवाल और आप बताएंगे आज के पंद्रह प्रश्न आपको कराए हैं, इससे पहले दस कराए हैं, टोटल पच्चीस, ठीक है, और दस है। अब एक लाइव का जो मैराथन आएगा उसमें हिंदी में टोटल आपको एक से लेकर करके और पैंतीस तक फिर एक बार कराएंगे ताकि आपका रिवीजन हो जाए। बार बार आपको बहुत चीजें मिलेंगे इस चैनल पे अब, ताकि जो आप एक बार कर लिए हैं दोबारा उसमें गलती ना करें और एकदम पूरी तरह से सही करते चले जाए। इस तरह से किसी न किसी तरह से हम नए नए तरीके से लेकर के आएंगे और आपकी तैयारी को हम बूस्ट करेंगे, कॉन्फिडेंस को बढ़ाएंगे। और इसीलिए एग्जाम तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि बेल आइकन भी दबा दीजिए और ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और सही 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 समय पे आप वीडियो देख लेंगे, ठीक है। कुछ भी पूछना है आपको नंबर भी दे दिए गए हैं, पीछे आप वीडियो में देखेंगे नंबर वगैरह मिल जाएंगे, बाकी आप कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, अल्लाह हाफिज, आपका दिन शुभ हो, राधे राधे।